नया और यूनिक सा नुस्खा आज आप पहली बार देखेंगे। आज से पहले आपने इसे कभी नहीं देखा होगा। मैं शेयर करने वाली हूं आपसे एक कंप्लीट ग्रे हेयर सोल्यूशन, यानी कि सफ़ेद बालों का एक complete solution.
Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही बढ़िया से यूनिक सी वीडियो जो हम बनाने वाले हैं मेहंदी की पत्तियों से। जी हाँ, मेहंदी का पाउडर तो आपने काफी सारा यूज किया है, उसको यूज करने का तरीका थोड़ा डिफरेंट होता है और मेहंदी की पत्तियों को यूज करने का तरीका बिल्कुल डिफरेंट होता है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कंप्लीट होममेड कॉम्बो जो आपको सफेद बालों से हमेशा के लिए निजात दिलाएगा। इन दोनों चीजों को आपको घर पे बनाना है, कैसे लगाना है, कैसे यूज करना है, क्या चीज पहले यूज करनी है, क्या चीज बाद में यूज करनी है, पूरी वीडियो ध्यान से जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की बढ़िया सी वीडियो। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए विद बेल आइकन। चलिए स्टार्ट करते हैं।
गाइस, आप जो ये लीव्स देख रहे हैं, जो पत्तियां देख रहे हैं, ये है मेहंदी की पत्तियां। दो दिन रखने की वजह से ये थोड़ी ड्राई सी हो गई हैं। इन्हें हमको सबसे पहले ग्राइंड करना है थोड़े से पानी के साथ। अगर आपके पास फ्रेश पत्तियां हैं तो फ्रेश पत्तियों का यूज़ करें। मैंने इसे दो दिन पहले ही तोड़ लिया था तो इस वजह से ये ड्राई हो गई हैं। ज़्यादा पानी का यूज़ आपको नहीं करना है, दो से तीन बड़े चम्मच पानी डालिए और उसी में आपको इसे ग्राइंड करना है। बहुत ज़्यादा रनी पेस्ट नहीं बनाना है। सो, हमारी मेहंदी लीव्स का पेस्ट बन के तैयार है। दोस्तों हम यहाँ पे कोई हेयर पैक नहीं बना रहे हैं, हम यहाँ पे कुछ और बना रहे हैं, तो ध्यान से देखिएगा इसके बाद हमें क्या चीज़ें डालनी है और कितनी क्वांटिटी में डालनी है। दोस्तों सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे आंवला पाउडर। दो से तीन चम्मच आपको इसमें आंवला पाउडर ऐड करना है, तीन चम्मच के बराबर, और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है त्रिफला पाउडर, वो भी दो से तीन चम्मच। त्रिफला पाउडर ऑप्शनल है, अगर आप मेहंदी के साथ सिर्फ आंवला पाउडर भी डालते हैं तो भी आपका काम हो जाएगा। त्रिफला पाउडर अगर आपके पास है तो डालिए, वरना नहीं डालिए। अब इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और बिल्कुल ऐसा ही ड्राई सा हमें पेस्ट बनाना है दोस्तों, बिल्कुल भी रनी पेस्ट नहीं बनाना है। बिल्कुल इस तरीके से, ये देखिए, ऐसा सूखा सा ड्राई सा पेस्ट बनाना है। इसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि इसको क्या करना है। इसके बाद दोस्तों आपको ले लेना है मस्टर्ड ऑयल, यानी कि सरसों का तेल। सरसों का तेल ही यूज़ करिएगा और थोड़ा सा इसको अपने पाम्स पे रब कर लीजिए, हाथों पे रब कर लीजिए और जिस तरह से आप लड्डू बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही छोटी छोटी सी गोलियां बना लेनी है इस मेहंदी के पैक की। बेसिकली मैं आपको बता रही हूँ कि ऑयल के साथ आप इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं। जिन लोगों को तेल को गर्म करके यूज़ नहीं करना अच्छा लगता है वो एक जार में ऑयल को लें, सरसों का तेल एक जार में आप भर लीजिए। उसके बाद इसकी चार पांच गोलियां डालिए और धूप उसको दिखाइए चार से पाँच दिनों के लिए, आपका ऑयल बन के तैयार हो जाएगा। इन गोलियों को आप स्टोर करके भी रख सकते हैं और बाद में एज अ हेयर पैक भी यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया हमारा फर्स्ट मेथड। अगर आपको ऑयल को गर्म नहीं करना है तो दूसरे मेथड में क्या करना है, आपको थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल लेना है, उसको गर्म करना है।
मस्टर्ड ऑयल को, सरसों के तेल को गर्म करने में कोई भी दिक्कत नहीं है दोस्तों, बट अगर आप गर्म नहीं करना चाहते तो आप पहला प्रोसीजर फॉलो करें। इसमें हमें डालना है एक बड़ा चम्मच इस हेयर पैक का जो मिक्सचर हमने बना के रखा है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है इस ऑयल में। और इस ऑयल को भी हम उबालेंगे नहीं, बहुत ज़्यादा पकाएंगे नहीं, सिर्फ एक मिनट के लिए गैस का फ्लेम ऑन रखेंगे। जब ये पेस्ट अच्छे से मिक्स हो जाए तो हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है, कोई लम्स नहीं रहे, ये पेस्ट अच्छे से मिक्स हो जाए। और अगर आप देखिए मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अगर आप चाहते हैं कि आपको तेल गर्म नहीं करना है तो पहला प्रोसीजर फॉलो करें, इसलिए मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाया है। और चाहें तो ये वाला भी प्रोसीजर कर सकते हैं। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और ठंडा होने के बाद हम इसका यूज़ कर सकते हैं। एक जार में इसको भर के रख सकते हैं। मिक्स कर लीजिए, कोई लम्स नहीं रहे, और उसके बाद ढक कर रख दीजिए। ये हो गई पहली चीज़ जो हमें यूज़ करना है। दूसरा हमें यूज़ करना है ये हेयर पैक। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ये ड्राई है क्योंकि हमें इसकी गोलियां बनानी थी तो हमने सूखा ही इसे बनाया है। इसमें आपको ऐड करना है थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल, एक चम्मच के बराबर। और इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है दही यानी कि कर्ड। दही से आपके बाल ब्लैक होने में भी मदद करते हैं और दही से आपके बाल आ, सिल्की शाइनी भी रहते हैं। आप चाहें तो ऐड करें, आप चाहें तो एग भी ऐड कर सकते हैं। जो लोग एग नहीं खाते वो दही ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। और ये बिल्कुल फ्रेश लीव्स हैं दोस्तों मेहंदी की, इसको आपको ब्लैक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लोहे की कढ़ाई में, लोहे के बर्तन में करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये आपको वैसे ही बहुत बढ़िया कलर देगी। आप ऐसे भी इसका यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें एक चम्मच कॉफ़ी मिला के और उसके बाद इस हेयर पैक को तैयार करके वैसे यूज़ करें। चलिए इसमें एक बड़ा चम्मच कॉफ़ी डाल देते हैं। इसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये आपका हेयर पैक बनके तैयार है। आप चाहें तो इसमें बीट रूट पाउडर ये सारी चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं और नहीं भी ऐड करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। हमारा ऑयल भी यहाँ पे ठंडा हो गया है तो इसे भी हम एक जार में फिल करके रख लेंगे। सो दोस्तों ये तैयार हो गया है हमारा ग्रे हेयर कॉम्बो, यानी सफ़ेद बालों के लिए एक बढ़िया सा कॉम्बो। आपको इसे यूज़ कैसे करना है, आपको सबसे पहले इस हेयर पैक को अप्लाई करना है हफ्ते में एक बार, दो घंटों के लिए छोड़ देना है, नॉर्मल पानी से वॉश करना है। ड्राई होने के बाद इस ऑयल का यूज़ करना है। ये ऑयल को रात भर अपने बालों में लगे रहने दें, नेक्स्ट डे ही आप शैम्पू करें। दोनों चीज़ें जब आप साथ में यूज़ करेंगे तो आपको इतने बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे कि वापस आके मुझे आप ज़रूर बताएंगे।
सो आई होप गाइस आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, ये बढ़िया सा कॉम्बो पैक पसंद आया होगा। जी हाँ, मार्केट के कॉम्बो पैक्स को छोड़िए और घर पे बनाइए अपना hair pack plus hair oil, जो आपके बालों को कभी सफेद होने देगा ही नहीं। इन दोनों चीजों को जब आप रेगुलरली साथ में यूज करेंगे तो आपके बाल हमेशा काले नजर आएंगे, हमेशा उनमें कलर बरकरार रहेगा, कभी भी वो सफेद नहीं नजर आएंगे। सो आई होप गाइस ये बढ़िया सी यूनिक सी वीडियो पसंद आई होगी। मेरे एफर्ट्स पसंद आए हैं तो इसे लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा इसे यूज करने के बाद। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.